सियासत का सुपर शनिवार साबित हुआ और प्रेस कॉन्फ्रेंस कर एक बार फिर तीनों दलों ने दावा ठोका है सरकार बनाने का। तो वहीं Maharashtra में हुए घटनाक्रम पर बीजेपी ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की और केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने कहा कि बीजेपी शिवसेना को जनादेश मिला था और बीजेपी बड़ी पार्टी बनकर उभरी थी। सीएम के लिए देवेंद्र फडणवीस को जनादेश मिला था, शिवसेना को जिताने में बीजेपी समर्थकों का बड़ा हाथ था। ये हमारी नैतिक और राजनीतिक जीत थी। देवेंद्र फडणवीस की अगुवाई में हमें जीत मिली थी। चुनाव के नतीजे आने के बाद कुर्सी के लिए मैच फिक्सिंग कैसे हो गई, तो विपक्ष में बैठने की बात करने वालों की फिक्सिंग की है। रविशंकर प्रसाद ने कहा कि शिवसेना ने सत्ता के लिए तीस साल की दोस्ती तोड़ दी। ये चोर दरवाजे से MUMBAI पर कब्जा करने की साजिश थी और इसी को लेकर ये बड़ा उलटफेर हुआ है।
देवेंद्र फडणवीस की अगुवाई में AjitPawar के साथ बड़ा तबका आकर सरकार को सहयोग देने का निर्णय करता है तो लोकतंत्र की हत्या है। इसको क्या कहा जाए? <clears throat> ये जो नई युति बनी है ये एक स्थायी सरकार देगी, प्रामाणिक सरकार देगी। चुनाव के नतीजे आने पर ही शिवसेना किसके इशारे पर इतनी उत्तेजक हो गई? चुनाव सामने में था, नतीजे सामने आए थे, किसके इशारे पर? शरद पवार का पब्लिक स्टेटमेंट है कि हमें अपोजिशन में बैठने का मैंडेट मिला है। Congress का भी यही टिप्पणी रही है कि हमें अपोजिशन में बैठने का मैंडेट मिला है। तो एकाएक कि अपोजिशन में बैठने का मैंडेट कुर्सी के लिए मैच फिक्सिंग कैसे हो गया?